आज हम देखेंगे आपका electric field due to charged thin non conducting sheet of infinite extent, या फिर इसको ऐसे भी बोला जाता है आपका कि एक पतली सी शीट है आपके पास जो इनफाइनाइट लेंथ की है आपका, पतली सी शीट आपकी, पतली सी से प्लेट होती है ना आपका, पतला सा से कागज़ है आपका, तो इस टाइप की पतली सी शीट है लंबी इनफाइनाइट, उसकी वजह से आपका Electric field. तो मान लो आपके पास ये कोई पतली सी शीट मैं बना देता हूँ आपका इनफाइनाइट extent की, तो ठीक है, जिसका ये कुछ पॉइंट ने पोर्शन लिया और इसमें जो चा, इसमें charge भी आपका प्रेजेंट है, तो मैं ड्रॉ कर देता हूँ, आपका charge दिखा देता हूँ होगा। तो इनफाइनाइट extent की आपकी प्लेट है, मैंने एक छोटा सा पोर्शन लिया है उसमें से आपका, जिसमें आपका charge आपका प्रेजेंट है आपका। आप अब आपको क्या करना है ना, इस प्लेट की वजह से इसके आसपास के पॉइंट्स पे, इसके अगल या बगल, जैसे ये पतली सी प्लेट, जैसे ये कागज़ है आपका, तो इसके इस साइड या इस साइड आपका Electric field आपको फाइंड आउट करना है, तो वही चीज़ आपको यहाँ पर करनी है आपका। तो पतली, ठीक है, तो मान लो आपको ये एक पॉइंट मैंने दे रखा है ये, जिसका नाम मैं ले लेता हूँ पी, तो इस पी पॉइंट पर आपको Electric field की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। तो इसके लिए आप क्या करोगे, इस पी पॉइंट से सबसे पहले एक क्लोज्ड सरफेस, एक गॉसियन सरफेस का वो कंस्ट्रक्ट करोगे। अब क्योंकि ये इनफाइनाइट प्लेट है तो इसकी गॉसियन सरफेस बड़ा वो होता है आपका, कहते हैं कॉम्प्लिकेटेड टाइप का बनता है आपका, तो हम एक सिंपलर आपका वो बनाते हैं आपका, क्या कहते हैं गॉसियन सरफेस। तो हम एक सिलेंड्रिकल सरफेस बनाते हैं कुछ इस तरीके से, ये, ठीक है, जो इसको ओवर ओवरलैप करेगा आपका, इस साइड भी जाएगा और इतनी ही सेम डिस्टेंस इस साइड भी आएगा। तो इस टाइप का हमने एक गॉसियन सरफेस बना दिया जो इधर भी जा रहा है और उधर भी इस, ठीक है, कुछ इस तरीके से आपका। अगर ये बीच में आपका, अगर आपका ये कागज है आपका, तो जो गॉसियन सरफेस है वो ऐसे है, ये आपका इसको ऐसे क्रॉस कर रहा है आपका, ये कुछ इस तरीके से ये ऐसे क्रॉस कर रहा है, ठीक है। तो ये वाला सिलेंडर है इस तरीके, ठीक है, तो ये कुछ ऐसा है आपका। अब इस गॉसियन सरफेस को हम देखो, सबसे पहले जो ये प्लेट है, प्लेट है ना आपका, इसमें बस खाली इसका एरिया होगा, इसका वॉल्यूम नहीं होगा आपका। तो इसकी जो डेंसिटी होगी, इसकी डेंसिटी को कहोगे आप खाली सरफेस charge डेंसिटी, क्योंकि इसमें खाली क्या होगा, इसका सरफेस ही सरफेस प्रेजेंट होगा आपका। तो इसकी सरफेस charge डेंसिटी को कह दोगे आप क्या, सिग्मा, और इस सिग्मा की वैल्यू क्या होती होगी। तो मान लेते हैं अगर ये जो क्रॉस सेक्शन एरिया है ना, ये जो एरिया है, ये अगर ये एरिया कितना है आपका ए, और इस ए एरिया में क्यू charge है, इस ए इस एरिया में कितना charge है आपका, क्यू charge है, तो सिग्मा is equal to हो जाएगा आपका क्यू अपॉन ए। यहाँ से क्या निकल जाएगा, क्यू की वैल्यू कितनी निकल जाएगी आपका सिग्मा इंटू ए। इसको कहता हूँ मैं इक्वेशन नंबर वन, कोई दिक्कत नहीं आपका, ठीक है। अब नाउ जो हमने गॉसियन सरफेस अपनी तरफ से कंस्ट्रक्ट किया था उसको पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। तो ये इसको ले लेते हैं हम पहला पार्ट, इसको सेकंड पार्ट और इसको थर्ड पार्ट।
तो पार्ट्स में मैं डिवाइड कर दिया मैंने फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, इन तीनों पोर्शंस में एक छोटे छोटे एरिया एलिमेंट्स लेंगे आपका। तो एक छोटा सा ये पोर्शन जिसका एरिया एलिमेंट इसका परपेंडिकुलर, ये हो गया डी ए वेक्टर, ठीक हो गया। एक छोटा सा पोर्शन मैंने इधर पर भी लिया, तो यहाँ पर का परपेंडिकुलर ऊपर को, मतलब ये डी ए वेक्टर, और एक छोटा सा पोर्शन मैंने यहाँ पर लिया, इसका परपेंडिकुलर यहाँ को, ये हो गया आपका डी ए वेक्टर, ठीक है। अब दिखाते हैं हम Electric field की डायरेक्शंस, क्योंकि ये प्लेट प्लस है तो प्लस से जो Electric field निकलती है वो परपेंडिकुलर बाहर को होती है दोनों तरफ आपका। तो ये होगी आपकी Electric field की डायरेक्शन इस पॉइंट से, ये हो गया Electric field ई की डायरेक्शन इस पॉइंट पर, ये ऐसे ही इधर पर से, ठीक हो गया। तो मैंने बना दी Electric field की भी डायरेक्शंस आपका दोनों तरफ से आपका बाहर को निकलेंगी प्लस वाले से, ठीक है। अब सबसे पहले फर्स्ट पोर्शन में हम आएँगे आपका फर्स्ट पोर्शन जहाँ पर पी पॉइंट है ना आपका, जो पहला पोर्शन है आपका, वहाँ से small flux from area element at first surface, तो पहले सरफेस से जो छोटा सा फ्लक्स जाएगा, या इसको मैं दिखा देता हूँ डी फाइव वन हो गया, वो हो जाएगा आपके पास ई इंटू डी ए होगा, होगा इतना ही होगा मेरे ख्याल से। मैंने पहले बताया था अगर ई और डी ए दोनों की डायरेक्शन सेम होती है तो सीधे ही ई डी ए लिखो आपका। वैसे तो आप ओपन करोगे ऐसा होगा ई डॉट डी ए होता है, फिर खोलोगे तो E D A cos theta लिखना पड़ता है, थीटा की जगह जीरो आ जाएगा इतना, तो ओवरऑल इतना ही बचेगा आपका। तो सीधे मैंने D phi one is equal to E D A, अगर डी फाइव वन इतना है तो total flux from first surface कितना आ जाएगा, total flux from first surface, तो वो बन जाएगा आपके पास phi one is equal to integration E D A, ठीक है। ई बाहर आ गया इंटीग्रेशन डी ए। तो यहाँ पर ध्यान दो, ये छोटा सा पोर्शन डी ए था, अगर मैं इस छोटे पोर्शन को पूरा ऐड करते जाऊँगा तो ये पूरा का पूरा ये बन जाएगा, और ये पूरा का पूरा कितना है देखो, ये मैंने कहा था ये पूरा का पूरा जो क्रॉस सेक्शन एरिया है वो कितना है आपका ए। तो यहाँ पर से हम लिखेंगे since integration D A is equal to क्या है आपका ए, तो ये बन जाएगा ओवरऑल ई ए, तो फाइव वन आ गया इतना। अब फाइव टू, फाइव टू की वैल्यू जीरो होगी, क्यों? क्योंकि सेकंड वाले सरफेस में Electric field और एरिया वेक्टर के बीच का एंगल कितना है आपका 90 डिग्री। तो यहाँ पर लिखोगे आप because for second surface angle between electric field and area vector is 90 degree हो गया। तो 90 डिग्री है तो फ्लक्स आपका जीरो। फाइव थ्री कितना हो जाएगा, फाइव थ्री भी सिमिलरली ई ए आएगा, फाइव थ्री की वैल्यू भी कितनी आएगी आपकी ई ए, जैसे ये नहीं किया हमने सिमिलरली वैसे फाइव थ्री भी कितना आ जाएगा आपका ई ए। सो टोटल फ्लक्स कितना हो जाएगा फिर अब, टोटल फ्लक्स Total flux phi is equal to जाएगा phi one plus phi two plus phi three, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी आपका E A plus zero plus E A, तो ये बन गया आपका टू ई ए। तो टोटल फ्लक्स फाई की वैल्यू इतना, equation number two, equation number ऊपर है आपका। अब जब आप इतना आ गया टोटल फ्लक्स, तो अब आएँगे हम Gauss theorem में। तो अब हम Gauss theorem लगाते हैं आपका, तो ये हो गया अकॉर्डिंग टू Gauss. तो Gauss क्या बोलता है, Gauss के हिसाब से जो टोटल फ्लक्स फाई होता है आपका वो कितना होता है आपका क्यू अपॉन एप्सिलॉन not होता है। और इस क्यू की वैल्यू हमने कहीं निकाली थी, इस क्यू की वैल्यू हमने इक्वेशन नंबर वन में निकाली है आपका, जो है आपका सिग्मा ए, उसको रख दोगे यहाँ पर तो ये बन जाएगा phi is equal to sigma A upon epsilon naught. इसको इक्वेशन नंबर थ्री, इक्वेशन टू और थ्री से देखो, इक्वेशन टू में भी टोटल फ्लक्स था और इक्वेशन थ्री में भी टोटल फ्लक्स है, तो if from two and three दोनों के लेफ्ट हैंड साइड सेम तो राइट हैंड साइड भी सेम हो जाएँगे, तो two E is equal to आ जाएगा sigma A upon epsilon naught. A से ए कैंसिल आउट हुआ तो E is equal to formula बन गया आपके पास आ, सिग्मा अपॉन ए नहीं sigma upon two epsilon naught. तो ई इज इक्वल टू ये फॉर्मूला है आपके पास टू एप्सिलॉन not. तो this is the आपका फॉर्मूला जो बहुत इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन है आपका। और यहाँ से हमें ये बात पता चली, क्योंकि देखो इस फॉर्मूले में कहीं पर भी आपका आर नहीं आया है, कोई भी डिस्टेंस नहीं आई है, तब हम बोलते हैं आपका कि अगर कोई प्लेट होती है तो उसके अगल बगल वाले पॉइंट्स में Electric field सेम रहता है, नज़दीक, हाँ ज़्यादा दूर नहीं, ज़्यादा दूर चले जाओगे फिर तो नहीं होगा आपका, किसी का भी फील्ड इनफाइनाइट तक नहीं होता है ना आपका, बहुत दूर तक नहीं होता है आपका। तो आसपास के जो भी पॉइंट है वहाँ पर Electric field क्या रहता है आपका, सेम बने रहता है आपका। तो ये कुछ है, डिस्टेंस पर डिपेंड नहीं करता है आपका। तो ये कुछ आपका एक्सप्रेशन, ठीक है।